नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी रेसिपी। आज हम बनाएँगे बथुए का रायता, जो खाने में बेहद टेस्टी लगता है, साथ ही ये बहुत ही ज़्यादा गुणकारी भी होता है। तो यहाँ मैंने लिया है ताज़ा ताज़ा खूब सारा बथुआ। बथुए को साफ़ करके मैंने इसे दो तीन बार पानी से धो लिया है। तो अब हम इसे काट लेते हैं। यहाँ मैंने बथुए को काट कर ले लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दो गिलास पानी और इसे रख देंगे हम चूल्हे पे। तो इसे हम आठ से दस मिनट ढक कर के पकाएँगे। तो यहाँ दस मिनट हो चुके हैं और बथुआ हमारा उबल कर के तैयार हो चुका है। अब हम इसे चूल्हे से नीचे उतार लेंगे और छलनी की सहायता से इसका पानी अलग कर देंगे और इसे हम अच्छे से ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ मैंने बथुए को अच्छे से ठंडा कर लिया है। अब दोनों हाथों से इस तरह से हम बथुए को अच्छे से निचोड़ेंगे और इसका हमें सारा पानी निकालना है, जिससे कि जो हमारा रायता है वो बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो मैंने यहाँ बथुए को निचोड़ कर रख लिया है। उसी बर्तन को हम चूल्हे पे रखेंगे और डालेंगे आधा चम्मच तेल। तेल को अच्छे से गर्म करेंगे, एक चम्मच जीरा डाल देंगे। और मैंने यहाँ लिए आठ से दस लहसुन की कलियाँ, जिन्हें मैंने बारीक काट लिया है। तो इन्हें हम कुछ सेकंड पका लेंगे और उसके बाद हम डालेंगे बथुए को। बथुए को अच्छे से मिक्स करते हुए एक से दो मिनट पका लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट हम इन्हें चलाते हुए और पका लेते हैं। तो ये देखिए हमारा बथुए का साग बन करके तैयार है। अब हम इसे चूल्हे से नीचे उतार लेंगे। तो आज हम रायते में तड़का मिट्टी की हांडी का लगाएँगे। इसका तड़का है जो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ मैंने ली है चूल्हे की उपले वाली आँच, तो इसे हम फर्श के ऊपर रख देंगे और इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल। साथ ही हम डालेंगे पाँच से छः बारीक कटे हुए लहसुन को। अब अब इसके ऊपर रखेंगे मिट्टी की हांडी को। तो मिट्टी की हांडी को हम उल्टा करके रखेंगे और इसे दो से तीन मिनट इसी तरह से रखा रहने देंगे। तो यहाँ मैंने बथुए को अच्छे से ठंडा कर लिया है। अब हम इसमें तीन से चार गिलास छाछ को ऐड करेंगे और इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे कि इसमें गुठली वगैरह ना रहें। तो यहाँ दो मिनट हो चुके हैं और हांडी में देखिए खूब सारा धुआँ आ गया है। तो इसमें हम डालेंगे अब फटाफट से रायते को और इसे पाँच मिनट के लिए हम ढक कर के रख देंगे जिससे कि खुशबू अच्छे से रायते में आ जाए। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, हमारी मिट्टी की हांडी की खुशबू का बहुत ही टेस्टी रायता जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है।
तो इस तरह से जब आप रायते को बनाएँगे तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है और इसकी खुशबू है जो बहुत ही अच्छी आती है। तो दोस्तों, आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।